हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि कितनी मेरिट तक आपको जो DIET College है वो मिल सकता है और प्राइवेट कॉलेज किन स्टूडेंट्स को मिलेगा, क्या ऐसे भी कुछ स्टूडेंट्स होंगे जिनको कोई भी कॉलेज नहीं मिल पाएगा। तो मेरे साथ आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट्स को इस बारे में जानकारी मिल सके। अगर आपने deled BTC के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिया है तो अच्छी बात है। अगर अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है तो इस समय deled admission की जो वेबसाइट है वो सही चल रही है और इस समय आप अपना जो आवेदन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। जिस समय इस वीडियो को अपलोड किया जा रहा है आज है 28 अगस्त, ठीक है। अगर आज के बाद आप वीडियो देखेंगे तो कुछ भरोसा नहीं है, वेबसाइट किसी भी तरह प्रॉब्लम कर सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि कितनी मेरिट तक आपको DIET College मिल जाएगा। अगर आप भी जाना चाहते हैं तो वीडियो में तक बने रहेगा। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर बता देते हैं कि आपकी जो मेरिट है उसमें टेंथ क्लास की आपकी परसेंटेज जुड़ती है, ठीक है। टेंथ क्लास की जितनी भी परसेंटेज होती है, उसके बाद ट्वेल्थ क्लास की जितनी भी आपकी परसेंटेज होती है वो जुड़ती है। और जो भी आपने ग्रेजुएशन कोर्स किया, जैसे कि B A, B S C, B com, B tech, जो कुछ भी आपने ग्रेजुएशन कोर्स किया है, कम से कम तीन साल वाला ग्रेजुएशन कोर्स होना चाहिए या उससे ज़्यादा साल का, ठीक है। एक या दो साल वाला ग्रेजुएशन कोर्स नहीं चलेगा। तो उसमें जितनी आपके कोर्स में मेरिट परसेंटेज होगी वो यहाँ पर जो है वो कैलकुलेट की जाएगी, यानी कि जोड़ ली जाएगी तीनों कोर्स की, जैसे कि टेंथ, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन की। ये जितो भी जो भी परसेंटेज आएगी, ठीक है, जैसे कि सात और सात चौदह, चौदह और आठ कितना हुआ आपका बाईस, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया आपका दो सौ बीस परसेंट। यही आपकी मेरिट होती है और इसी के आधार पर आपकी जो काउंसलिंग होती है वो, वो यहाँ पर स्टेट रैंक के आधार पर होती है। पीएनपी आपकी जो स्टेट रैंक है वो इस मेरिट के बेस पर बनाती है और आपकी जो काउंसलिंग होगी वो स्टेट रैंक के बाद के आधार पर हो जाएगी। बारह सितंबर को पीएनपी की तरफ से आपकी जो स्टेट रैंक है वो जारी कर दी जाएगी। अभी आगे वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं कि कितनी मेरिट तक, यानी कि कितनी स्टेट रैंक तक आपको जो है वो DIET College मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते होंगे कि आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो इस तरह से आप बना सकते हैं। अगर यहाँ पर कोई मिस्टेक हुई हो तो उसे आप ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, उसे इग्नोर कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर ये कैलकुलेशन आप इस तरह से कर लीजिए, आपके जो भी टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के जो मार्क्स हैं उसकी परसेंटेज को ऐड कर दीजिए। इस तरह से जो भी आपकी मेरिट होगी वो आपको इस तरह से मिल जाएगी। अब आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो बारह सितंबर को आ जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि कितनी मेरिट तक आपको DIET College मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स कन्फ्यूजन रहते हैं कि ये DIET College क्या होता है, district institute of education and training, ठीक है। District institute of education and training, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, इसे हिंदी में बोलते हैं जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान। पूरा लिखकर अब आपको नहीं बता पाएंगे। फिलहाल यहाँ पर यही आपका गवर्नमेंट कॉलेज होता है, ठीक है। जहाँ पर भी हम डाइट वर्ड यूज करेंगे, यानी कि डाइट बोला जाएगा, वहाँ पर आप समझ जाइए हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं। तो ये तो मेन पॉइंट हो गया। चलिए अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि DIET College मिल कितनी परसेंटेज तक जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं तो मानकर चलिए कि अभी चार लाख प्लस जो आवेदन है वो हो चुके हैं।
चार लाख प्लस स्टूडेंट्स जो है वो D L Ed B T C का आवेदन फॉर्म भर चुके हैं। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पर आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा होना चाहिए, यहाँ पर तभी आपको गवर्नमेंट यानी कि DIET College जो है वो मिल जाएगा। यहाँ पर अगर हम यहाँ पर आपको बात बता दें तो यहाँ पर मानकर चलिए कि इससे प्लस ही रहना चाहिए, क्योंकि आवेदन बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रहे हैं और बहुत बड़ी संख्या में आवेदन हो रहे हैं। अब इस समय आप देख सकते होंगे जो स्टूडेंट्स अभी 2023 में या फिर 2022 में या 2021 में जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास करते हैं उनकी परसेंटेज आपने देखी होगी नब्बे नब्बे परसेंटेज आती है, किसी की अठासी, किसी की बानवे, ऐसी परसेंटेज आती है। तो अभी जिन स्टूडेंट्स ने टेंथ और ट्वेल्थ क्लास पास किया होगा, ठीक है, वो तो आपको पता होगा डायरेक्ट तो यहाँ पर डीएलएड में एडमिशन हो नहीं जाएगा, ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद होगा। लेकिन 2020 से पहले भी 2020 से पहले भी काफ़ी बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स ऐसे रहे हैं जिनकी परसेंटेज नब्बे नब्बे तक आती है, ठीक है, बानवे बानवे तक आ जाती है, तिरानवे आ जाती है और ज़्यादातर स्टूडेंट्स की अस्सी प्लस ही रहती है, कुछ स्टूडेंट्स की अस्सी से कम हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन वो स्टूडेंट्स 2020 तक जिन्होंने यहाँ पर ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट कर लिया होगा तो 2023 में अब उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया होगा, वो सभी स्टूडेंट्स आवेदन किए होंगे और आवेदन करने वाले यानी कि फॉर्म फिल करने वाले स्टूडेंट्स की जो संख्या है वो चार लाख प्लस हो चुकी है भैया। जी हाँ दोस्तों, इतनी बड़ी संख्या में यहाँ पर फॉर्म भरे जा रहे हैं कि आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा हाई रहेगी, कोई भी यहाँ पर जो है वो अनुमान नहीं लगा सकता है। लेकिन फिर भी अगर हम यहाँ पर बात करें तो जनरल कैटेगरी में आप मानकर चलिए अगर आपकी परसेंटेज दो सौ तीस प्लस है, आप मानकर चलिए दो सौ पैंतीस या उसके आसपास है या उससे ज़्यादा है, तो आपको डायट यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज जो है वो मिलने की उम्मीद है। अब ये ना सोच लीजिए कि हमने क्या दिया तो लो भाई मिल ही जाएगा, ऐसा नहीं होगा। काउंसलिंग होगी भैया, काउंसलिंग काउंसलिंग में आप कॉलेज चूज़ करेंगे, अगर उसमें DIET College सिलेक्ट करेंगे तो जब पीएनपी की तरफ से अलॉट किया जाएगा कॉलेज, फिर उसका जब रिजल्ट आएगा काउंसलिंग का, तो उसमें आपको पता चलेगा कि आपको DIET College मिला है या नहीं मिला। यहाँ बताने से ये नहीं है कि आपको DIET College मिल ही जाएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें स्टूडेंट्स की संख्या पर डिपेंड करती हैं और स्टूडेंट्स की कितनी हाई परसेंटेज रहती है टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में, उस पर डिपेंड करती है। कोई भी व्यक्ति पहले से अनुमान नहीं लगा सकता है, ठीक है, ये चीज़ आपको बताई जा रही है। लेकिन फिर भी आपकी तसल्ली के लिए हम यहाँ पर आपको बता दे रहे हैं कि लगभग इतनी परसेंटेज है अगर जनरल कैटेगरी में तो आपको मिल सकता है, लेकिन कंफर्म नहीं है कि श्योर नहीं है कि हाँ भाई मिल ही जाएगा, कह दिया तो मिल ही जाएगा, मान सकते हैं कि हाँ मिल सकता है। इसके साथ ही ओबीसी कैटेगरी में अगर आप बात करें तो लगभग 230 प्लस रहना चाहिए आपकी परसेंटेज, ठीक है, जैसे कि अभी मैंने बताया टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन की परसेंटेज टोटल काउंट करके 230 प्लस रहना चाहिए। एस सी एस टी में थोड़ा डाउन रह जाता है क्योंकि सभी कैटेगरी के लिए जो सीटें हैं वो रिजर्व रहती हैं, तो एस सी एस टी में थोड़ा डाउन रहेगा, मानकर चलिए 220 प्लस है तब भी आपको DIET College जो है वो आसानी से मिल सकता है। अब ये सारी चीज़ें जो परसेंटेज हाई हो रही है, आप कहेंगे इतनी ज़्यादा परसेंटेज पर क्यों मिल रहा है कॉलेज, अब ऐसा तो है नहीं हम अपने घर से दे रहे हैं, आप लोग फॉर्म फिल कर रहे हैं, आप लोग आपस में तय कर लीजिए कि फॉर्म फिल मत कीजिए, कम आवेदन कीजिए, स्टूडेंट से डीएलएड ना करें। अभी जब जून में फॉर्म भरे गए थे, जून में स्टार्टिंग हुई थी, यहाँ पर, ठीक है, 25 दिन में कितने फॉर्म भरे गए, केवल 60,000 फॉर्म भरे गए। लो भाई, अगर पीएनपी उन 60,000 स्टूडेंट्स की काउंसलिंग करा देती और डेट आगे नहीं बढ़ाती तो सभी स्टूडेंट्स घर बटोर बटोर कर ले जाते DIET College, ठीक है, जिसकी 200 परसेंटेज होती ना वो भी घुस जाता है जाकर DIET College में, उसे भी मिल जाता है आराम से DIET College. अब आप लोग यहाँ पर लगातार deled admission की डेट बढ़ रही है तो आप लोग लगातार उसमें आवेदन कर रहे हैं, और जब आवेदन कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ रही है, और जब संख्या बढ़ रही है तो इसका जो पूरा इफेक्ट है वो हमारे ऊपर नहीं पड़ेगा। आप सोचते होंगे हमारा कोई नुकसान होगा, हमारे ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, ये सारे इफेक्ट आपके ऊपर पड़ेगा। आप लोग आवेदन कर रहे हैं काफ़ी बड़ी संख्या में, तो जिन स्टूडेंट्स की परसेंटेज ज़्यादा होगी उनको ही DIET College मिल पाएगा, और जो कन्फर्म होगा वो आपको काउंसलिंग में जो रिजल्ट आएगा, काउंसलिंग का कॉलेज अलॉटमेंट का रिजल्ट आएगा, उसमें ही आपको कंफर्म पता चलेगा। अभी आपको कोई भी ज्ञानी जो है वो ये नहीं बता पाएगा कि हाँ भैया आपकी 240% है तो आपको DIET College मिल ही जाएगा, कोई भी कंफर्म नहीं बता पाएगा, क्योंकि जब तक आप काउंसलिंग नहीं कराएंगे तब तक कुछ भी पता नहीं चलेगा। फिलहाल ये एक अनुमानित जो चीज़ है वो मैंने आपको बता दी है। बाकी आप इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कर दीजिए, और आपका कोई भी क्वेश्चन है deled VTC से संबंधित तो आप उसे नीचे comment बॉक्स में जरूर टाइप कर दीजिए, क्योंकि हम deled VTC से संबंधित जो पल पल की अपडेट है वो आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। इसके साथ ही जैसे ही आपकी एडमिशन की प्रोसेस स्टार्ट होगी, यानी कि मेरिट लिस्ट आएगी 12 सितंबर को और 15 सितंबर को आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। ये सारी चीज़ें हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। काउंसलिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे ये भी ऑलरेडी बता चुके हैं। जैसी काउंसलिंग स्टार्ट होगी हम दोबारा से फिर से बता देंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स वीडियो को एक बार में नहीं देख पाते हैं तो वो दोबारा से देख लेंगे। और जैसे ही यहाँ पर 31 अगस्त लास्ट डेट है आवेदन करने की, ये तो आपको पता ही होगा, भूले नहीं होंगे, ठीक है। 2 सितंबर फीस जमा करने की लास्ट डेट है और 5 सितंबर गया है फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट निकालने की लास्ट डेट है। तो 5 सितंबर के बाद 6 सितंबर को जो आपके टोटल स्टूडेंट्स की संख्या वो पता चल जाएगी कि भैया 4 लाख स्टूडेंट्स प्लस स्टूडेंट्स जो हो चुके हैं, कि अब 5 लाख पहुंच चुके हैं या नहीं पहुंचे हैं 5 लाख, ठीक है। ये क्या पता चलेगा 6 सितंबर को आपको पूरा डाटा आ जाएगा पीएनपी की तरफ से, तो उसमें 6 सितंबर को आपको कंफर्म बता देंगे कि इतने स्टूडेंट्स ने आवेदन कर दिया है। तो उसमें आप समझ ही जाएंगे कि इतनी बड़ी संख्या में जब आवेदन हुए हैं तो फिर हमें DIET College मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा। बाकी आप हमारे साथ इस तरह से बने रहिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.